हाय फ्रेंड्स, welcome और welcome back to my channel. आज हम हरे मटर की खस्ता कचौरियाँ बनाना सीखेंगे, जो सर्दियों के मौसम में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। ये देखिए एकदम से कुरकुरी और खस्ता कचौरियाँ बनी हैं, तो इन्हें हम आराम से घर पे बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इन्हें कैसे बनाएंगे। कचौरी बनाने के लिए पहले दो कटोरी मैंने maida लिया है। आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, लेकिन कचौरियाँ जो हैं वो मैदे में ज़्यादा अच्छी बनती हैं। तो दो कटोरी maida ले लें। अब इसमें आधा चम्मच मैंने namak का ऐड किया है और आधा चम्मच मैंने ajwain इसमें डाली है। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम मोयन के लिए refined डालेंगे। इसे भी हम अच्छे से maida में मिक्स कर लेंगे। हमने मोयन तब तक डालना है, देखिए जब हमारे इस तरह से हम मिक्स करेंगे और इस तरह से हमारी मुट्ठी बनना स्टार्ट हो जाए, मतलब हमारा जो मोयन है एकदम परफेक्ट इसमें हो गया है। देखिए इस तरह से आप चेक करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो बना लेंगे। डो बहुत ढीला नहीं बनाना है और ना ही बहुत सख्त, मीडियम सा डो, एकदम सॉफ्ट डो आपको बनाना है। देखिए अब इसे हम कम से कम आधा घंटा जो है वो ढककर साइड में रख देंगे। अब मैंने ये हरे मटर लिए हैं एक कटोरी, ये एकदम फ्रेश मटर हैं और सर्दियों में बहुत ही आराम से ये मटर आपको किसी भी वेजिटेबल की शॉप पे मिल जाते हैं। मैंने इन्हें चॉपर में डालकर एक इंच अदरक के पीसेस कट करके और तीन हरी mirch डालकर इन्हें दरदरा सा पीस लिया है। देखिए इस तरह से, बहुत बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, आप दरदरा पीस लें। एक पैन में मैंने तेल लेकर उसमें एक चम्मच jeera, आधा चम्मच ajwain और एक चम्मच मैंने saunf ली है। आप चाहें साबुत भी ले लें, मैंने यहाँ ग्राइंड की हुई है। और आधा चम्मच मैंने hing और दो बड़े चम्मच मैंने बेसन के ऐड किए हैं। बेसन इसीलिए जो हरे मटर में मॉइस्चर होगा वो बेसन जो है वो इसे सोख लेगा, तो ये बहुत ही अच्छी फ्लेवर के साथ आपका ये कचौरी बनेगी। अब एक चम्मच मैंने इसमें आमचूर पाउडर, एक चम्मच मेथी, इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे। बेसन को बहुत जलाना नहीं है, इसको जब भीनी भीनी खुशबू आए तब तक इसे भूनना है। अब इसमें एक चम्मच मैंने haldi का ऐड किया है, इन सबको भून लेंगे। देखिए इस तरह से। अब इसमें हम जो भी हमने मटर दरदरे पीसे थे वो सब इसमें मिक्स कर लेंगे। अब इन्हें हम पाँच मिनट तक पकाएंगे अच्छे से चलाते हुए। देखिए इस तरह।
सारा मसाला जो है वो मिक्स हो गया है और ये पाँच मिनट पकने के बाद कुछ ऐसे दिखेंगे। अब इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ही रखें, एक चम्मच देगी मिर्च और एक चम्मच garm masala. इन सबको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम फिर से तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। बस बीच में इसे हिलाते रहें ताकि ये पैन के साथ चिपक ना जाए। देखिए अब हमारा जो मसाला था वो इस तरह से दिखेगा। देखिए कितना कलर से ही कितना इससे टेस्टी लग रहा है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके हरा धनिया इसमें मिक्स करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसके इस तरह से छोटे छोटे बॉल बना के एक साथ रख लेंगे। देखिए इन्हें थोड़ा सा लेके हाथ में इस तरह प्रेस करके छोटे छोटे बॉल्स बना लें। अब आटे के, देखिए आटा आधा घंटे के बाद कुछ ऐसे दिख रहा है। अब इसे एक बार फिर से हम हाथ से मसल कर इसकी हम लोई ले लेंगे। ये लोई उतनी ही लेनी है जितनी आप चपाती के लिए लेते हैं। इन सब की लोइयाँ एक साथ हम बनाकर रख लेंगे। देखिए मेरी सारी लोई जो है वो बन गई है। अब हम इसे हाथ से थोड़ा सा गोल करके और कटोरी की शेप देकर जो है इसमें हमने जो हरे मटर की बॉल्स बनाई हैं वो सब इसमें डाल देंगे। इस तरह से बॉल को थोड़ा अंगूठे से प्रेस करके और आटे को इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। ध्यान रहे इनको बनाते हुए बिल्कुल भी कोई क्रैक्स नहीं रहना चाहिए, एकदम बिल्कुल स्मूथ सा ये पेड़ा बनना चाहिए। देखिए इस तरह से हम ये बॉल बना लेंगे। अब इस तरह हम हाथ से इसे प्रेस कर कर कचौरी की शेप दे देंगे। आप चाहें तो इसे बेल भी सकते हैं, लेकिन ये हाथ से आराम से हो जाती है। अब एक साथ ही हम ये सारी कचौरियाँ जो हैं वो बना के रख लेंगे। देखिए इस तरह ये सारी कचौरी जो है वो मैंने बना ली हैं। अब एक कढ़ाई में तेल लेकर हम इसे fry करेंगे। हल्के हाथ से प्रेस करते हुए इसे इस तरह से हम दबाकर fry करेंगे और दोनों तरफ से हम इसे उलट पुलट करके सेक लेंगे जब तक इसका अच्छे से ब्राउन कलर नहीं आ जाता है। देखिए देखिए हमारी कचौरी का कलर ब्राउन हो गया और कितनी अच्छे से ये फूली फूली सी कचौरी बनी है। इसी तरह से हम बाकी कचौरियाँ भी बना लेंगे। देखिए हरे मटर की कचौरियाँ बनाना कितना ही आसान है। आप इन्हें गर्मा गर्म चटनी या चाय के साथ खाएं, ये बहुत टेस्टी लगती हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और हमेशा मुस्कुराते।